दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे इस चैनल पर। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे importance of section 161 CrPC statements. 161 के बयान बहुत कॉमन लैंग्वेज में अगर आप इस तरह की कोई लिटिगेशन फेस कर रहे हैं, क्रिमिनल ट्रायल कोई फेस कर रहे हैं, तो वहाँ पर बहुत ही कॉमन टर्म होती है कि 161 CrPC के अंडर जो स्टेटमेंट्स आई हैं पुलिस के चालान में, वो क्या है, क्या उसमें लिखा गया है। अब इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि वो एक वेग या फिर एक प्रोसीजरल एस्पेक्ट नहीं है सिर्फ, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है क्रिमिनल ट्रायल में, Supreme Court का क्या कहना है, उसके बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। तो क्या है 161 CrPC की स्टेटमेंट्स की इंपॉर्टेंस, उनको आप ध्यान से सुनिए इस वीडियो में। Section 161 की अगर हम बात करें तो क्या है ये 161? ये बताता है examination of witnesses by police. जब कोई केस दर्ज हो जाता है, एफआईआर हो जाती है, उसके बाद पुलिस उसमें investigation करती है और जिन भी लोगों को उस केस के फैक्ट्स के बारे में कुछ बताना होता है, कोई जानकारी होती है, तो वो वहाँ पर पुलिस को बता सकते हैं। पुलिस भी investigation के दौरान उनके पास जाएंगे, आसपास वाले लोग जिन्होंने कोई इस तरह का कोई इंसिडेंट देखा हो, कोई क्रिमिनल ऑफेंस होते हुए, तो उनके बारे में क्या उनके पास फैक्ट्स हैं, क्या जानकारी हैं, सारी चीज़ जो है पुलिस अपना रिकॉर्ड करती है। तो उन्हीं को बोलते हैं 161 की स्टेटमेंट, जो 161 के सेक्शन के अकॉर्डिंग पुलिस रिकॉर्ड करती है। तो इसमें क्या बोला है, any police officer making an investigation under this chapter और any police officer not below such rank as state government may by general और special order prescribed in this behalf acting on the requisition of such officer may examine orally any person. किसी भी पर्सन को वो पुलिस ऑफिसर जो है एग्जामिन कर सकता है ओरली, जिसको भी उस फैक्ट्स के सर्कमस्टांसेस के बारे में कुछ पता हो, जानकारी हो। तो ये पहला क्लॉज जो है 161 का बताता है। Such person shall be bound to answer truly all the questions. जो भी पुलिस ऑफिसर उससे क्वेश्चन पूछ रहा है वो पर्सन जो है वो बाउंड है उन क्वेश्चंस को साफ सुथरे सही तरीके से सही जवाब देने के लिए। थर्ड में है पुलिस ऑफिसर जो है, जो भी वो बोल रहा है उसको राइटिंग में वहाँ लिख सकता है, जो भी वो स्टेटमेंट है, और उसको फिर आगे जो है कोर्ट में या जो भी जैसे भी एज पर लॉ है उसको यूज़ किया जा सकता है कि उस बंदे ने, उस पर्सन ने जब मैं वहाँ investigation के दौरान गया तो क्या मुझे बयान दिए थे, वो वहाँ पर लिख भी सकता है इसको। अब ये जजमेंट आई 2024 की जनवरी की है, Darshan Singh versus state of Punjab, पहले भी आई हैं, अब ये लेटेस्ट जजमेंट है जिसमें बिल्कुल एक ही पैरा में Supreme Court ने बिल्कुल क्लियर कर दिया। पैरा नंबर 26 क्या कहता है, if the P Ws, P Ws का मतलब है prosecution witness, had failed to mention in their statement under 161 CrPC about the involvement of accused, their subsequent statement before the court during trial regarding involvement of that particular accused cannot be relied upon. कि अगर कोई एक विटनेस है, उसने पहले तो एक्यूज्ड के खिलाफ कुछ नहीं कहा जब उसकी पुलिस में स्टेटमेंट रिकॉर्ड की गई। मान लो कोई एक्सीडेंट होता है, वहाँ पर कोई आई विटनेस होता है, पहले आई विटनेस की जब स्टेटमेंट रिकॉर्ड की पुलिस ने investigation के दौरान, तब उसने एक्यूज्ड के कोई किसी तरह का कोई एलिगेशन नहीं लगाया कि हाँ इसने गाड़ी गलत चलाई थी या यही वो पर्सन था जिसने एक्सीडेंट किया, कुछ नहीं था। बट कोर्ट में जब उसको कोर्ट में बुलाया जाता है एज पर जो प्रोसीजर है एज विटनेस, वहाँ पर आकर वो बोलता है कि हाँ ऐसा हुआ था या वैसा, जबकि 161 की Statement में उसने कभी कोई किसी तरह का एलिगेशन नहीं लगाया। तो कोर्ट ने बोला कि अगर 161 की Statement में आपने ये चीज़ें मेंशन नहीं की तो यहाँ पर जब ट्रायल के दौरान आप ये चीज़ें मेंशन कर रहे हो कि हाँ इस पर्टिकुलर एक्यूज्ड का यहाँ पर कोई इन्वॉल्वमेंट था या नहीं था, तो हम आपकी Statement पर रिलाई नहीं कर सकते। Prosecution can not seek to prove a fact during trial through a witness which such witness had not stated to police during investigation. कि अगर investigation के दौरान इस विटनेस ने आपको इस, अ, इंसिडेंट के बारे में, इस फैक्ट के बारे में जानकारी नहीं दी, तो अब ट्रायल में वो Statement जो है कंसिडर नहीं की जा सकती। तो प्रोसिक्यूशन को हम ये नहीं कह सकते कि आप ये प्रूव करो, नहीं, अब आप प्रूव नहीं कर सकते इस फैक्ट को। The evidence of that witness regarding the said improved fact is of no significance. किसी भी तरह का उस फैक्ट के रिगार्डिंग जो भी अब Statement आ रही है उसको हम कि कोई भी इंपॉर्टेंस नहीं देंगे। तो ये बहुत ही क्लियर कट, आ, जो वर्जन आया है Supreme Court का कि 161 में अगर आपने कोई फैक्ट नहीं अलेज किया, नहीं बताया, तो सब्सिक्वेंट जो Statement होगी कोर्ट में ट्रायल के दौरान, उसमें आपकी Statement को कंसिडर नहीं किया जा सकता। तो अगर आपकी कोई ऐसी लिटिगेशन चल रही है तो आप इन जजमेंट्स का, जो Supreme Court ने फर्दर पुरानी जजमेंट्स का हवाला भी दिया यहाँ पर, इनका बहुत अच्छे से बेनिफिट ले सकते हो। Landmark Judgments हैं सभी की सभी, और ये लेटेस्ट जजमेंट जो है ये 2024 की है। तो इस तरह की कोई भी और अगर आपको डाउट आता है आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। आ, जो भी मेरी, अ, एक्सपीरियंस है, नॉलेज है, उसके अकॉर्डिंग मैं आपको रिप्लाई करूँगा। Thank you and all the best.